नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं GREECE के WORK PERMIT और WORK VISA के बारे में। सो, अगर आप GREECE मूव होना चाहते हैं तो ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिएगा, क्योंकि इसमें मैं कंप्लीट डिटेल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि GREECE में कौन-कौन से VISA TYPES होते हैं, WORK PERMIT की एप्लीकेशन कैसे होती है, WORK VISA की एप्लीकेशन कैसे होती है, टोटल COST कितना आता है, डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायरमेंट क्या होती है और स्टेप बाय स्टेप आप जो है GREECE VISA की एप्लीकेशन कैसे कर सकते हैं। सो, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरा नाम है दीपांशु और मैं स्टडी VISA और WORK VISA से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो दोस्तों अगर शुरू करें कि यार आज दीपांशु GREECE पर वीडियो क्यों बना रहा है, तो उसके पीछे रीज़न है दोस्तों, मैं हमेशा ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए लेकर आना रहता हूँ जहाँ पर आपका फ़ायदा ज़्यादा हो। और आज GREECE पर वीडियो बनाने का मकसद ये है कि सबसे पहले तो यहाँ का VISA रेशियो काफ़ी अच्छा है, कंट्री बहुत ही ब्यूटीफुल है और साथ ही साथ क्वालिटी ऑफ लाइफ भी अच्छी है यहाँ पर। और इसके अलावा जो बेस्ट पार्ट है कि यहाँ पर COMPETITION अभी काफ़ी कम है और उसी की वजह से जो है मैं ये GREECE पर वीडियो बना रहा हूँ। मुझे नहीं पता कि इस वीडियो को बनाने के बाद COMPETITION बढ़ जाए, बट अभी तक तो नहीं है, तो आपके चांसेस ज़्यादा है जॉब मिलने के भी और WORK VISA लगने के भी। सबसे पहले अगर हम जानें GREECE के WORK PERMIT की, तो GREECE के WORK PERMIT के टाइप्स या WORK VISA के टाइप्स समझने होंगे। तो आपको स्क्रीन पर बहुत सारे यहाँ पर जो है WORK VISA के टाइप्स दिख पा रहे होंगे। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है दोस्तों वो seasonal job, seasonal WORK VISA के बारे में बात करने वाला, जो कि अप टू सिक्स मंथ्स तक का आपको मिल सकता है। बाकी और भी कैटेगरीज है जिनके लिए आप एप्लीकेशन कर सकते हो, बट ये वीडियो मैं स्पेसिफिकली उनके लिए बनाना चाह रहा हूँ जिनके पास एजुकेशन नहीं है और मूव होना चाहता है, डेस्परेट है कि किसी भी यूरोपियन कंट्री, किसी भी शेंजन कंट्री में हम लोग मूव हो जाएं। सो, अगर आप जो है एग्रीकल्चरल फील्ड और डेयरी फार्म वर्क में करना चाहते हैं तो आप GREECE आ सकते हैं through this seasonal visa. So दोस्तों जितने भी ये स्क्रीन पर आप जो है WORK PERMITS के, WORK VISAS के टाइप्स देख पा रहे हैं, ये सारे ही आपको सिक्स मंथ्स, नाइन मंथ्स या वन ईयर के वैलिडिटी वाले दिख रहे होंगे। लेकिन इससे आपको परेशान नहीं होना है। जब आप GREECE में आएंगे तो आप जो रेसिडेंस परमिट यहाँ पर अप्लाई करेंगे वो आपको फॉर श्योर वन ईयर का ही मिलने वाला है। तो इट डजेंट मैटर कि आपका VISA थ्री मंथ्स का लगा या सिक्स मंथ्स का। नाउ अब हम बात कर लेते हैं कि आप जो है WORK VISA कैसे अप्लाई करेंगे in five steps. So the first step is दोस्तों कि आपको यहाँ पर एक ग्रीक एम्प्लॉयर फाइंड करना पड़ेगा। अब ये जो ग्रीक एम्प्लॉयर है वही आपकी आगे WORK PERMIT की एप्लीकेशन करने वाला है। तो ग्रीक एम्प्लॉयर फाइंड करने के भी दोस्तों दो तीन तरीके होते हैं। पहला दोस्तों जैसे कि आप जो है किसी ऑनलाइन वेबसाइट्स के थ्रू एप्लीकेशन कर सकते हो। दूसरा दोस्तों या फिर आप कोई एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज के थ्रू अप्लाई कर सकते हो जो कि GREECE में लोकेटेड है। थर्ड दोस्तों कि आपकी कोई इंडिया में एजेंसी जिनके थ्रू अप्लाई कर सकते हो। अब जो ऑनलाइन वेबसाइट से अप्लाई करोगे तो that would be free of cost, जिसमें कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे इन वेबसाइट्स के थ्रू आप एप्लीकेशन कर सकते हो। इंडीड और लिंक्डइन भी एक बेहतर प्लेटफॉर्म है जहां से आप जो है एम्प्लॉयर सर्च कर सकते हो।
दूसरा मेथड है एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज। तो एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज भी मैं आपको स्क्रीन पर कुछ लोग ये बता देता हूँ, इनके थ्रू भी आप इनसे कनेक्ट होकर जो है बात करके आप यहाँ पर जॉब फाइंड कर सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं आपको ये बता तो रहा हूँ, लेकिन मैं रिस्पॉन्सिबल इसके लिए बिल्कुल नहीं हूँ। ये आपका डिसीजन होना चाहिए कि आपको इनके थ्रू जाना है या नहीं जाना है, क्योंकि obviously at the end of the day ये आपसे अमाउंट चार्ज करने वाले हैं। थर्ड जो है कि इंडियन एजेंट जो इंडिया में लोकेटेड है उनके थ्रू भी आप कर सकते हो। उनके नेम्स मैं नहीं डिस्प्ले कर सकता हूँ इस वीडियो में, लेकिन काफ़ी होते हैं जो आपको इंडिया में हेल्प कर सकते हैं। और अभी अगर आप इसका चार्ज पूछेंगे कि GREECE के WORK PERMIT का चार्ज कितना लग रहा है, तो वो जो लगेगा आपको 10 लैक्स से लेके 15 लैक्स, कुछ लोग 8 लैक्स में भी कर देते हैं, तो इतना अमाउंट 8 टू 15 लैक्स के बीच में रेंज कर सकता है, डिपेंडिंग अपॉन द एजेंट जो आपसे कितना चार्ज करना चाहता है। यहाँ पर काफ़ी पंजाबी भाई जो आए हुए हैं वो इतने ही अमाउंट 8 लाख 10 लाख रुपए दे देकर आए हुए हैं अभी तक। सो इस तरीके से आप जो भी तरीका आप अपनाना चाहते हो वो आपके हाथ में है। मेरा काम है कि आपको अवेयर करना कि ये अपॉर्चुनिटीज़ है और ये चीज़ें हैं, आप इसके थ्रू ऐसे अप्लाई कर सकते हो ताकि आपको कोई फ्रॉड नहीं कर सके। ये तरीका बता दिया है। नाउ सेकंड स्टेप, जैसे ही आपका कंप्लीटली जो है एम्प्लॉयर मिल जाता है, अब एम्प्लॉयर का दायित्व होता है या एम्प्लॉयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो आपके WORK PERMIT के लिए अप्लाई करेगा GREECE में। जिस भी सिटी में दोस्तों आपकी जॉब लोकेटेड होगी या आपका एम्प्लॉयर लोकेटेड होगा, उस सिटी के लोकल म्युनिसिपल ऑफिस में जो है वो WORK PERMIT की एप्लीकेशन करेंगे। WORK PERMIT की एप्लीकेशन करने के लिए दोस्तों दो डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होने वाली, एक 1 ईयर का कॉन्ट्रैक्ट जो कि खुद एम्प्लॉयर प्रिपेयर करेगा और एक टैक्स नंबर जो कि एम्प्लॉयर का ही होने वाला है। ये दो चीज़ों के बेस पर जो है वो आपके बिहाफ पे WORK PERMIT की एप्लीकेशन करेगा GREECE की उस पर्टिकुलर सिटी में। जैसे ये एप्लीकेशन वगैरह कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद जैसे ही आपका अब इशू होता है दोस्तों आपका WORK PERMIT अप्रूवल। जैसे आपका WORK PERMIT अप्रूव हो जाता है, और ये WORK PERMIT अप्रूव होने के पीछे भी बहुत सारा साइंस लगता है, जैसे कि अब जो है यहाँ की लोकल अथॉरिटी जो है वो सर्च करेगी कि आप जिस जॉब के लिए यहाँ पर आ रहे हो क्या उस जॉब की लिटरली GREECE में वैकेंसी है, और GREECE में अगर वैकेंसी है तो क्या GREECE सिटीज़न, ग्रीक सिटीज़न कोई है जो इसके लिए अप्लाई कर सकता है या यूरोप में कोई है। तो अगर नहीं मिलता है तो उस केस में वो अप्रूव कर देते कि हाँ ठीक है, अब आप जो है नॉन कंट्री नेशनल को एम्प्लॉय कर सकते हो और यहाँ पर जो है जॉब दे सकते हो। जैसे ये प्रोसेस फाइनलाइज हो जाता है, फिर ये जो लोकल म्युनिसिपल ऑफिस है ये फॉरवर्ड कर देता है आपका WORK PERMIT अप्रूवल और आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है टू द एम्बेसी जहां पर भी आप VISA के लिए एप्लीकेशन करने वाले हो। So now the third step comes in to the picture is कि आपको जो है दोस्तों अब VISA की एप्लीकेशन करनी पड़ेगी आपकी होम कंट्री में, जिससे कि आप यहाँ पर एंटर हो पाओगे GREECE में। तो पहली दो स्टेप क्लियर हो चुकी है। अब VISA अप्लाई करना, अब VISA अप्लाई करना भी थोड़े बहुत प्रोसीजर है जिसको आपको फॉलो करने पड़ेंगे। द फर्स्ट प्रोसीजर इज दोस्तों कि आपको जो अब जैसे अगर मैं इंडिया की बात करूँ स्पेसिफिकली, तो इंडिया में जो है दिल्ली में है GREECE एम्बेसी, तो आप दिल्ली की एम्बेसी से अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों GREECE एम्बेसी ने एक्सटर्नल सर्विस प्रोवाइडर GVCW को अपॉइंट करके रखा हुआ है अपनी VISA एप्लीकेशंस लेने के लिए। तो ऐसे कई सारे सेंटर्स है जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो जहाँ पर इंडिया में, जहाँ पर आप जो है VISA अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट्स सबमिट कर सकते हैं। तो एम्बेसी जो है वो दिल्ली में है और सेंटर्स आपको काफ़ी सिटीज़ में मिल जाएंगे, तो आप जो है उसके अकॉर्डिंगली एप्लीकेशन कर सकते हैं। एप्लीकेशन करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर अपॉइंटमेंट बुक करनी होगी। अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आप ऑब्वियसली जो है, अ, ग्रीक VISA एप्लीकेशन जो GVCW की ऑनलाइन वेबसाइट पर जाकर आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी होगी। ये कुछ डिटेल्स आपको स्क्रीन पर दिख पा रही होगी, ये फिल करनी होगी और जिस भी डेट की आपको अपॉइंटमेंट होगी उस डेट पर आपको जाकर जो है डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद दोस्तों आपका फिर एक इंटरव्यू शेड्यूल होता है, जिसमें आपको डरने वाली बात नहीं है। अगर आपने जो कॉन्ट्रैक्ट है, आपका एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट अच्छे से रीड करके रखा है तो फिर आपको कोई परेशानी नहीं आने वाली, क्योंकि आपके इंटरव्यूअर जो क्वेश्चंस पूछेंगे वो जो है वो जॉब से रिलेटेड ही होने वाले हैं। और GREECE के बेस्ट पार्ट ये है कि दोस्तों आपको इंटरव्यू में ना तो इंग्लिश बोलनी ना GREECE ग्रीक लैंग्वेज बोलनी, क्योंकि आप जो है अपनी लैंग्वेज में भी बोल सकते हो, क्योंकि आप एग्रीकल्चरल के लिए आ रहे हो तो इसका इससे लैंग्वेज से कोई नाता नहीं है। तो वहाँ पर ट्रांसलेटर बैठे होते हैं जो कि आपकी लैंग्वेज ट्रांसलेट कर देंगे इन केस अगर ज़रूरत पड़ती है तो। तो इंटरव्यू का भी यहाँ पर प्रॉब्लम हट जाता है। फिर इसके बाद दोस्तों आपको एम्बेसी ऑफिशियल्स ही बोलेंगे कि आप जो है मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट लेकर आए, उसके लिए दिल्ली में ही आपको जो है एक उनका ऑथोराइज्ड टेस्ट सेंटर है जहाँ से आपको करवाना रहेगा। फिर उसके बाद ऑटोमेटिकली जो रिपोर्ट है वो एम्बेसी के पास पहुँच जाएगी। इस तरीके से ये प्रोसेस होने वाली है after booking an appointment. Now अब क्वेश्चन आ रहा हो आपके मन में कि यार कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट होने वाले हैं। तो स्क्रीन पर भी आपको सारे डॉक्यूमेंट्स दिख पा रहे होंगे, जिसमें आपको ऑब्वियसली एक visa application centre, photo, passport दिख पा रहा होगा। इंपॉर्टेंट दोस्तों इसमें यह है प्रेफेक्टूरस अप्रूवल, इसको बोलते हैं WORK PERMIT अप्रूवल, जो कि मैंने बताया था आपको सेकंड स्टेप में कि आपको ये WORK PERMIT अप्रूवल चाहिए रहेगा, उसके बाद ही आप VISA के एप्लीकेशन कर सकते हैं। उसके बाद आपका वर्क कॉन्ट्रैक्ट चाहिए रहेगा। इसके बाद आपको जो है दोस्तों एक ट्रैवल हेल्थ इंश्योरेंस करवाना रहेगा, ये आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट से अलग है, तो ये करवाना रहेगा इंश्योरेंस। आपको प्रूफ ऑफ अकोमोडेशन जो कि आपका एम्प्लॉयर ही आपको दे देगा अगर वो उन्होंने आपका अकोमोडेशन भी इंक्लूड करके रखा होगा तो। इसके बाद आपको दोस्तों है जो अगर आपने एजुकेशन करके रखा तो वो शो कर सकते हो, आपके वर्क एक्सपीरियंस के सर्टिफिकेट शो कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट एक और डॉक्यूमेंट इसमें आने वाला है दोस्तों पीसीसी, जिसे हम पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट बोलते हैं। ये आपको अपोस्टाइल करवाना रहेगा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स से, और उसके बाद आपको ये उस टाइम पर सबमिट करना रहेगा। तो यही दोस्तों कुछ डॉक्यूमेंट्स आई थिंक मैंने सारे कवर कर लिए जो कि आपको रिक्वायर्ड रहेंगे at the time of visa application. इसमें एक इनकम प्रूफ भी आप लगा सकते हैं अगर आप जो है पहले कभी कहीं पर वर्क कर रहे हैं तो उस केस में। इस तरीके से दोस्तों ये प्रोसेस हो जाएगी। अब हम इसकी दोस्तों टाइम प्रोसेस की बात कर सकते हैं तो पूरा कंप्लीट WORK PERMIT का अप्रूवल, WORK VISA का अप्रूवल आने में अराउंड फोर मंथ्स का आपको टाइम लग जाने वाला है। और अगर हम इसकी कॉस्टिंग की बात करें तो VISA फीस जो आपकी रेंज करने वाली है वो रेंज करेगी from 75 euro to 180 euro depending upon the work visa category, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी कि एक आपका जो है फिशरमैन का हो गया है, एक आपका जो सीजनल वर्क का हो गया, ऐसी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज है, तो वो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के अकॉर्डिंग उनके VISA फीस के प्राइजेज हैं, ठीक है। इसके अलावा जो दोस्तों आपको चार्जेस लगने वाले वो अटेस्टेशन का चार्ज लगने वाला है थर्टी यूरो का, कोरियर का चार्ज लगने वाला है सेवन हंड्रेड रुपीज़ का, और जो अपनी जी वी सी डब्ल्यू की फीस होने वाली है वो भी होने वाली है थर्टी यूरो की। तो इतना अमाउंट आपका लगने वाला है कंप्लीटली। WORK PERMIT का जो फीस है वैसे ऐसा कोई फीस लगेगा नहीं उसमें, जब आपके एम्प्लॉयर लोकल अथॉरिटी से अप्रूवल लेने जाएंगे तो उसका भी जो कॉस्टिंग आएगी नॉर्मली लॉयर वगैरह की वही बियर करने वाले हैं। और यहाँ पर VISA की जितनी कॉस्टिंग आएगी मैंने आपको बता दिया है। तो टोटल कॉस्टिंग अगर हम कहें, जिसमें आपका मेडिकल फिटनेस टेस्ट आ गया, आपका इंश्योरेंस आ गया, आपका ये VISA की फीस आ गई, सारे courier charges, attestation and every single thing जितना भी मिला लो पीसीसी एंड ऑल, आपका फोर्टी फिफ्टी थाउजेंड के आसपास का इसमें एक्सपेंसेस आने वाला है, जो कि एक्चुअल होता है अगर आप ग्रीक का वीज़ा अप्लाई करने जा रहे हो तो। तो ये दोस्तों इसकी कंप्लीट प्रोसेस है जिसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो। जैसे ही आपका वीज़ा आ जाता है उसके बाद आती है दोस्तों नेक्स्ट स्टेप, जिसमें आप जो है यहाँ पर आओगे। यहाँ पर आने के बाद आप जो है रेसिडेंस परमिट की एप्लीकेशन करते हो। This is how this entire process works. और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है आपके पास एक एम्प्लॉयर होना, एक जॉब ऑफर होना, तभी जाके ये सब चीज़ें हो पाएगी। अब ये तो मैंने बता दिया कि प्रोसेस कैसे होने वाली, काफ़ी सिंपल है, कॉम्पिटिशन वगैरह कम है, इसलिए मैं जो है इस वीडियो को बना रहा हूँ। लेकिन इसके कुछ कॉन्स भी जो कि जानना काफ़ी ज़रूरी है। फॉर एग्जाम्पल सबसे बड़ा कॉन ये है कि यहाँ पर आप सैलरी बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर जो सैलरी रेंज करती है वो लो सैलरी है, जो कि रेंज करती है seven hundred to nine hundred euros के बीच में। तो इतनी सैलरीज होती है, इसके साथ में अकोमोडेशन भी दिया जाता है, बट इतना ही अमाउंट आप जो है पचास साठ हज़ार अगर कमाना चाहते हो तो वो अगर कमाना चाहते हो तो ही ग्रीस आओ तो बेटर है। पाथवे है कि यूरोप में एंटर कर सकते हो, शेंजन में एंटर कर सकते हो फॉर द टाइम बीइंग, तो बेटर ऑप्शन हो सकता है। सेकंड दोस्तों यहाँ पर सेटलमेंट होना काफ़ी मुश्किल है क्योंकि सैलरीज ही यहाँ पर इतनी है। और देखो अगर आप इसको कंपेयर करोगे स्वीडन, डेनमार्क, जर्मनी के सैलरी से तो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कम है। बट ये है कि अभी जो है वीज़ा रेशियो काफ़ी अच्छा है, इतना कंपटीशन नहीं है, तो उस केस में आप इसको एक ट्राई मार सकते हो। और यहाँ पर फ्यूचर सेटलमेंट का ऑप्शन नहीं हो सकता है। माना कि मैंने यहाँ पर सेवन ईयर्स के बाद में जो है आप सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो, बट उसके लिए भी आपको यहाँ की लैंग्वेज लर्न करनी पड़ेगी, तो वो सारी चीज़ें प्रोसेस करनी पड़ेगी, और सैलरी इतनी कम है तो उसमें कैसे आप मैनेज कर पाओगे। So this is just a way to enter Europe, और इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया था कि आपको अगर डेस्परेट हो कि आना ही आना है मुझे और इतना अमाउंट में सेटिस्फाई हो सकते कि पचास साठ हज़ार रुपये कमाना है, तो आप जो है ग्रीस एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। ग्रीस में और भी प्रोग्राम्स है, जैसे कि आप स्टडी पाथवे से भी आ सकते हो, आप जो है गोल्डन प्रोग्राम से भी आ सकते हो। अगर आप यहाँ पर चार पाँच करोड़ रुपए लगाओगे तो आप जो है गोल्डन वीज़ा मिल जाएगा आपको डायरेक्ट फाइव ईयर्स का। ऐसी काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ और भी हैं। तो एग्रीकल्चरल सेक्टर में अगर आना चाहते हो तो ज़्यादातर क्योंकि पंजाबी भाई और इंडियन, बांग्लादेशी, पाकिस्तानी जो आते हैं वो एग्रीकल्चरल सेक्टर्स में ही आते हैं। तो आई थिंक कि अगर एजुकेशन नहीं भी है और आना चाहते हो तो this is the best opportunity. फ़िलहाल की तारीख में सिर्फ आपको ढूंढना है एम्प्लॉयर, एजेंट या एजेंसी जिसके भी थ्रू आप यहाँ आना चाहते हो। मेरा काम दोस्तों यही रहता है कि मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूँ और यहीं पर मेरा काम खत्म हो जाता है। मैं आपका हैंड होल्डिंग करके यहाँ तक नहीं ला सकता हूँ। मेरा काम है ताकि आपके साथ कोई फ्रॉड ना कर पाए। ये इन्फॉर्मेशन आपको पहले से पता होगी तो आप कम से कम अवेयर रहेंगे जिस भी एजेंट या जिस भी एम्प्लॉयर के साथ आप काम करना चाहते हो। तो आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया हो, और अगर वीडियो पसंद आया तो आपको शेयर करना है उन एस्पिरेंट्स में जो ऑब्वियसली ग्रीक आना चाहते हैं, और साथ ही साथ लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है हमारे चैनल को, और मुझे कमेंट ये भी बताना है कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the very best.